Hey everyone, this is Chandni Dinani and I welcome you all to Magnet Brains, एक ऐसा चैनल जहां आपको मिलती है स्कूल एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि अगर आप अपने स्कूल से रिलेटेड या करिकुलम से रिलेटेड कोई भी प्रेपरेशन करना चाहते हो तो डेफिनेटली Magnet Brains से बिना किसी पेमेंट के कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आप एनटीएससी, ओलंपियाड जैसे एग्जाम्स या फिर आपको अपनी इंग्लिश जो है वो बेहतर करनी है, that is spoken English course भी ज्वाइन करना चाहते हो, डेफिनेटली आप Magnet Brains पे ये सारे कोर्सेज को एक्सेस कर सकते हैं। ऑल्सो अगर किसी ऐसे बच्चे को जानते हो जो हिंदी मीडियम को बिलोंग करता है, प्लीज़ उनसे शेयर करो कि Magnet Brains का एक और चैनल है which is Magnet Brains Hindi, जहां से वो अपनी स्कूल का जो भी कोर्स है उसे हिंदी में अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं। सो ले दे के बात इतनी सी है कि 24/7 अपने घर पे बैठकर बिना किसी रुकावट के अगर कोई भी कोर्स जो है उसे प्रिपेयर करना चाहते हो, अगेन बिना किसी पेमेंट किए, तो डेफिनेटली आप एक करेक्ट प्लेटफॉर्म पे हैं। साथ ही साथ अगर आप ये सब कुछ एक प्रॉपर ऑर्डर में अपने सामने अरेंज्ड चाहते हो ताकि आप सीधे क्लिक करो और वीडियो तक पहुंच जाओ, तो डेफिनेटली आपके पास एक और ऑप्शन है और वो है कि आप वेबसाइट से विजिट कर सकते हैं सारे वीडियोस तक। अब वेबसाइट पे कैसे विजिट करना है, वीडियोस को कैसे एक्सेस करना है, वो सब मैं बताऊंगी, बट कब, towards the end of this video. But right now we can get back to our topic which is active passive voice पे बेस्ड अचीवर सेक्शन के कुछ क्वेश्चंस का डिस्कशन। देखिए आज का वीडियो जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसके बहुत से रीजंस हैं। पहला रीज़न आपको पता चलने वाला है the second type of format जो कि ओलंपियाड्स में एक्टिव passive voice पे बेस्ड पूछा जाता है। सेकेंड थिंग, आपको ये पता चलेगा कि ये जो सेकेंड फॉर्मेट है उसको अटेम्प्ट करते कैसे हैं। थर्ड थिंग, आपको एक कॉन्सेप्ट पता चलने वाला है आज के वीडियो में जो हमने इंट्रोडक्शन वीडियो में नहीं पढ़ा था, जानबूझ के नहीं पढ़ाया था मैंने, और मैंने आपको ये चीज़ पहले ही बोल दी थी कि एक कॉन्सेप्ट आता है जो मैं आपको क्वेश्चंस वाले वीडियो में किसी एक में बताऊंगी। और आज वो वीडियो है अचीवर सेक्शन का, जहां मैं आपको क्वासी पैसिव नाम के सेंटेंसेस से मुलाकात कराने वाली हूं और कैसे उनको कन्वर्ट करते हैं, किस किस प्रकार के रूल्स हैं, वो सब हम देखेंगे। और साथ ही साथ फोर्थ इंपॉर्टेंट रीजन is कि आपको यही क्वासी पैसिव पे प्रेपरेशन करने के लिए, प्रैक्टिस करने के लिए कुछ क्वेश्चंस भी आज के वीडियो में करवाए जाएंगे। सो ले दे के बाद इतनी सी है कि आज का वीडियो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको 3 से 4 इंपॉर्टेंट चीजें पता चलेंगी। साथ ही साथ अपनी नोटबुक और अपनी पेन जो है प्लीज अपने सामने रखो और जो भी इन बिटवीन लगता है नोट करने लायक please write it down. Clear? All right, चलिए तो सबसे पहले तो पढ़ लेते हैं करना क्या है आपको। You have to choose the correct options to fill in the blank with the correct passive verb. यानी कि जब हम नरेशन पढ़ रहे थे, डायरेक्ट स्पीच, इनडायरेक्ट स्पीच, तो वहां पे मैंने आपको दूसरा फॉर्मेट जो था वो यही बताया था पैराग्राफ वाले क्वेश्चंस का, करेक्ट, याद है आपको? अब ऐसे ही पैराग्राफ वाले क्वेश्चंस का फॉर्मेट आपको एक्टिव पैसिव में भी मिलता है। बस ले दे के बात इतनी सी है कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट में आपको ऑलरेडी सेंटेंसेस दिए जाते हैं, ब्रैकेट में एक वर्ब दिया जाता है और बोला जाता है इसका करेक्ट इनडायरेक्ट फॉर्म रखो।
बट एक्टिव पैसिव में ना तो आपको पता है कि क्या है ये, मतलब क्या फिल करना है, कौन सा टेंस है, ना ही आपको पता है मेन वर्ब, क्योंकि ब्रैकेट में नहीं देते बल्कि सीधे से ऑप्शन में दे देते हैं। बट हमें क्या प्रॉब्लम आती है ना कि एक्टिव पैसिव में जब तक हमारे सामने टेंस नहीं होगा हम कैसे टू बी फैमिली का मेंबर लगाएंगे, करेक्ट? हमें वही तो चाहिए होता है। चलो मेन वर्ब तो ऑप्शन से मिल जाएगा, बट हमें टेंस कौन सा दिया हुआ है वो कैसे पता चलेगा, वो आपको पता करना पड़ेगा। क्या ये बहुत डिफिकल्ट है? बिल्कुल भी नहीं। ये बहुत आसान है? बिल्कुल भी नहीं। बहुत ही इंटरमीडिएट लेवल है, यानी आपको आइडेंटिफाई करने में कभी-कभी तो ऐसा लगेगा जैसे ये पहला जो क्वेश्चन है ना, इसमें तो आपको ऐसा मजा आने वाला है कि अरे वाह, ऐसे क्वेश्चन आते तो यही आए, और दूसरे पैराग्राफ में आपको इतनी चीजें मिलेंगी कि आपको लगेगा नहीं यार थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा। सो या this is something which is totally going to, uh, check and analyze your common sense. It is going to definitely understand whether you have that presence of mind or not to understand which of the tense can be possible in the following sentence. Clear? So ले देखिए कहानी इतनी सी है कि ध्यान से समझना है, that's it. All right, okay, चलो। तो आपको एक पैराग्राफ दे दिया जाता है where you are already given the sentences in passive, यानी पैसिव सेंटेंस बना हुआ है, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट का इंटरचेंज करना है, सब ऑलरेडी दिया हुआ है। आपको बस ब्लैंक में एक सही पैसिव वर्ब की पोजीशन देखनी है कि भैया कौन सा पैसिव वर्ब है जो बेस्ट है, ठीक है। अभी वो पैसिव वर्ब कौन सा होगा वो आपको ऑप्शन से आइडेंटिफाई करना है, और कौन सा टेंस होगा वो भी आपको दिमाग लगा के समझना है। सेकेंड थिंग इज कि आपको मेजॉरिटी ऑफ टाइम्स जो पैराग्राफ्स हैं वो पास्ट में ही दिए जाते हैं, मेजॉरिटी। कभी कभी फ्यूचर का दे देंगे आपको, but maximum time you will get या तो सिंपल पास्ट का क्वेश्चन या फिर पास्ट परफेक्ट का क्वेश्चन। ले देखिए वही चीज है कि भैया टेंस में भी पास्ट परफेक्ट पूछा जाता है, सिंपल पास्ट पूछा जाता है, यहाँ पे उसी टेंस पे क्वेश्चंस आपको पैसिव में भी पूछे जाएंगे। बस आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि कौन सा वाला टेंस यहाँ पर लग रहा है, ठीक है। चलो अभी पूरा पैराग्राफ पढ़ना है तो पढ़ सकते हो, क्वेश्चन पेपर में पढ़ने का इतना कोई मतलब रहेगा नहीं, बट अभी हम क्यों पढ़ेंगे, हमें ये समझना है कि किस बारे में दिया है, और क्वेश्चन पेपर में आपकी इतनी प्रैक्टिस हो जानी चाहिए तब तक कि आपको पढ़ने की जरूरत ना पड़े, आप सीधे क्वेश्चंस पे जाओ और ऑप्शन देखकर टिक करके आओ, ठीक है। So my achievement blank by my parents on September 20th. This year a special party blank by my parents for my achievement. अच्छा ठीक है, मेरी अचीवमेंट के बारे में कुछ तो दिया है सितंबर 20th को, और इस साल एक स्पेशल पार्टी मेरे पेरेंट्स ने मेरे अचीवमेंट के लिए ऑब्वियसली दी होगी, पार्टी देते ही हैं अचीवमेंट पे। About 20 relatives blank by my parents, मेरे पेरेंट्स के द्वारा 20 रिलेटिव्स शायद बुलाए गए। Exciting gifts blank for me by my relatives, अच्छा बहुत ही बढ़िया बढ़िया गिफ्ट्स लेकर आए थे कौन, शायद मेरे relatives. Chairs and tables blank for the family members by the organisers, जो भी ऑर्गेनाइजर्स थे, जो भी इवेंट प्लानर्स थे, उन्होंने चेयर और टेबल लगवा दी थी मेरे रिलेटिव्स के लिए। A big cake blank by my mother for me, मेरी मॉम शायद मेरे लिए एक बड़ा केक काट रही थी या लेकर आई थी, whatever. The cake blank by me with a knife, अच्छा मैंने चाकू से केक कट किया और लेकर मेरी मम्मी आई थी, ऐसा कह रहे होंगे। A poem blank by me, एक पोअम जो है मेरे मेरे द्वारा लिखी गई शायद, ऐसा कह रहे हैं। Dance blank by my parents, मेरे पेरेंट्स ने डांस किया, ऐसे ही कह रहे होंगे आप मुझसे डांस करवाया, देखेंगे वो तो आगे क्या दिया है। Before the party ended many delicacies blank by us. Party खत्म होने से पहले बहुत सारी बढ़िया बढ़िया खाने की चीज़ें हमने खाई होंगी। और I blank a long life by my family members, एक बहुत बड़ी ज़िंदगी हो मेरी, लंबी उम्र हो, वो मेरी फैमिली मेम्बर्स ने डेफिनेटली मुझे ब्लेसिंग ही दी होगी। और the celebration blank a lot by me, और जो सेलिब्रेशन था जो बढ़िया इंजॉय कर रहे थे वो सब कुछ मैंने बहुत ज़्यादा मे बी इंजॉय किया, मे बी मुझे बहुत पसंद आया, ये सब हमें नहीं पता। सो, ले दे के कहानी इतनी है कि एक अचीवमेंट है मेरी, मतलब जो स्पीकर है उनकी, और उस अचीवमेंट के लिए एक पार्टी दी गई है। उस पार्टी में क्या-क्या हुआ था वो बताया, क्यों हुआ था, क्यों है या होने वाला है, ऐसा क्यों नहीं बोल सकते, क्योंकि भाई ऑलरेडी आपको पता है कि और ये जो जर्नी है, ये जो पूरी कहानी है वो पहले ही हो चुकी है, तो ये पास्ट है, ठीक है। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि पास्ट में हो चुका है, अब अकॉर्डिंगली अपना वर्ब चूज करना। डन, ओके। चलो पहला ब्लैंक देखते हैं। My achievement blank by my parents on September twentieth. अभी इधर क्या दिया हुआ है कि आपको सेलिब्रेट करने की बात की गई है, वर्ब है सेलिब्रेट। अभी इधर ये ध्यान रखना है कि we three होना कंपल्सरी है, because passive से ही हमें फिल करना है, क्वेश्चन पढ़ लिया था। अभी पैसिव है तो सेलिब्रेटेड होना बहुत जरूरी है। देख लो सेलिब्रेटेड कहाँ नहीं दिया है, ऑप्शन ए और ऑप्शन नंबर डी। अब सेलिब्रेटेड में दिया है वॉज सेलिब्रेटेड और सिंपल सेलिब्रेटेड। भैया पैसिव में टू बी फैमिली का मेंबर होना अनिवार्य है, तो आप बिना टू बी फैमिली के मेंबर यहाँ तो नहीं रख सकते। देखो यहाँ पर भी नहीं है, तो भाई यहाँ भी टू बी फैमिली का मेंबर नहीं है, ऑप्शन नंबर सी में भी नहीं है, तो ये इनकम्प्लीट हुआ, करेक्ट। सो आंसर क्या हो जाना चाहिए भैया, आंसर हो जाएगा option number B which is was celebrated. So my achievement was celebrated by my parents on September twentieth, यानी 20 सितंबर को मेरी फैमिली के द्वारा, मेरे पेरेंट्स के द्वारा मेरी अचीवमेंट को सेलिब्रेट किया गया। क्लियर? अभी ये पास्ट है, डन। तो पहले ऑप्शन से आपको ये कहानी पूरी तरीके से प्रूव हो जाती है कि ये सेलिब्रेशन ऑलरेडी हो गया है और उसकी अब कहानी कोई बता रहा है। क्लियर? ओके, चलो सेकेंड क्वेश्चन पे आते हैं। This year a special party blank by my parents for my achievement. This year a special party, keeping was being kept, kept was kept. देखो यहाँ पर कीप की बात हो रही है और आपको क्लियर रखना है कि जहां पर केप्ट नहीं होगा पहले तो उसको उड़ा डालो। सो यहाँ कीपिंग नहीं हो सकता और हर जगह केप्ट दिया है, ठीक है। अब केप्ट तो है बट passive voice में भी एक तरीका होता है केप्ट का यूज करने का, right. It should be with the proper to be family का मेंबर। तो वॉज बीइंग केप्ट बिल्कुल हो सकता है अगर ये रहा हो कुछ तो वॉज कीपिंग, करेक्ट। अगर ये रहा हो वॉज कीपिंग तो ये बन सकता है वॉज बीइंग केप्ट, तो ये कर सकते हो आप। This year a special party was being kept by my parents for my achievement, all right, ठीक है। केप्ट अकेला यूज कर सकते हैं क्या? बिल्कुल नहीं कर सकते, क्योंकि केप्ट अकेला होता ही नहीं है, टू बी फैमिली का मेंबर तो होना चाहिए। We to है अगर तो वॉज केप्ट वर केप्ट होना चाहिए था। वॉज केप्ट, हाँ भैया हो सकता है वॉज केप्ट। अगर ये क्या रहा हो, अगर ये रहा हो सिंपल पास्ट, यानी कि this year a special party kept by my parents, like my parents kept a special party this year for my achievement, तो ये वॉज केप्ट बन गया, राइट right? तभी वॉज केप्ट बनाते हैं। अरे देखो समझो, यहाँ पर कीप है, कीप का वी टू भी क्या है, केप्ट है ना, वी टू है तो वी टू में वॉज और वर आ जाएगा और वी थ्री में केप्ट का केप्ट ही रहने वाला है। यानी कि ऑप्शन डी भी पॉसिबल है, ऑप्शन बी भी पॉसिबल है, अकॉर्डिंग टू दी ऑप्शंस। अब यहाँ फंसते हो भैया, अब यहाँ आपको क्या करना पड़ेगा ना, आपको यहाँ दिमाग लगा के सोचना पड़ेगा कि भैया कौन सा active voice रहा होगा। So this would have been in the form of my by my parents, यानी my parents subject रहा होगा। My parents were keeping, my parents were keeping a special party this year for my achievement, या फिर my parents kept a special party for my achievement this year. भैया केप्ट ज्यादा अच्छा सुनाई दे रहा है क्योंकि ये जो है was being kept, were keeping थोड़ी, they kept it, they kept a party for me, that's why only this celebration took place. So answer हो जाना चाहिए ऑप्शन नंबर डी, ना कि ऑप्शन नंबर बी। तो जरूरी नहीं है कि आपको सारे ऑप्शन गलत ही मिलेंगे, कभी कभी तो ऐसा सच में होता है कि सारे ऑप्शन गलत होते हैं, एक आंसर सही होता है, और ये सच्ची में आपके ओलंपियाड के सैंपल पेपर्स में भी तक दिया हुआ है। बट अगर आपके पास ऑप्शन ऐसे हो जहां फंस जाते हैं कि भैया वॉज बीइंग केप्ट हो सकता है क्या, वॉज केप्ट हो सकता है क्या, तो फिर आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा क्या यहाँ पे active voice रहा होगा। So it can not be my parents were keeping, they did keep it, so my parents kept था, इसीलिए वॉज केप्ट हो गया। इजी, ऑलराइट। चलो third question, about 20 relatives blank by my parents, about 20 relatives blank by my parents, यानी कि मेरे पेरेंट्स ने इनवाइट किया, करीबन 20 रिश्तेदारों को उन्होंने इस पार्टी में इनवाइट किया था। So about 20 relatives were invited, क्या वर इनवाइटेड हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, बिकॉज ये इनवाइटेड रहा होगा तो ये वॉज वर इनवाइटेड बन गया। नेक्स्ट है इनवाइटेड, भैया अकेला इनवाइटेड पैसिव में तो नहीं होता है, तो ऑप्शन हटा डालो। हैड इनवाइटेड, भैया जब हैड इनवाइटेड होगा तो ये परफेक्ट होगा, तो परफेक्ट है तो हैड बीन आना जरूरी है, उड़ा डालो इसको भी। अकेला इनवाइट आ ही नहीं सकता बिकॉज अगेन ये वी थ्री नहीं है। सो आंसर हो जाता है were invited, about 20 relatives were invited by my parents, या फिर my parents invited about 20 relatives, और इनवाइटेड बन गया वर इनवाइटेड। इजी, ओके चलो fourth question, exciting gifts blank for me by my relatives, exciting gifts blank for me by my relatives, क्या है यहाँ पर? ब्रॉट, लाए गए। तो भैया मेरे रिलेटिव्स बड़े अच्छे बढ़िया एक्साइटिंग गिफ्ट्स लेकर आए थे, यही बोलना चाह रहे होगे। So exciting gifts was brought, gifts है भैया सिंगुलर थोड़ी है तो वॉज थोड़ी होगा।
Next being brought, being brought तब होगा जब इसके आगे is M R was were कुछ हो, क्योंकि I N G है ये, तो बिना is M R was were के तो I N G होता नहीं है। नेक्स्ट अकेला ब्रॉट पैसिव में पॉसिबल नहीं है विदाउट टू बी फैमिली का मेंबर। नेक्स्ट आ जाते हैं वर ब्रॉट। हाँ भाई यही बच रहा और यही सही है क्योंकि ये प्लूरल भी है वर, और वर ब्रॉट क्योंकि ये रहा होगा ब्रॉट, है ना। So my relatives brought exciting gifts for me रहा होगा, तो बन गया exciting gifts were brought by my for me by my relatives. So answer हो गया option number D. Clear? All right, चलो फिफ्थ पे आते हैं। Chairs and tables blank for the family members by the organisers. भैया जो भी ऑर्गेनाइजर्स हमने प्लान किए, लाइक मेरे पेरेंट्स ने कि जिसको भी काम दिया होगा केटरिंग सर्विस, इवेंट प्लानर्स, तो उन्होंने चेयर्स टेबल सब कुछ अच्छे से लेड यानी रखवा दिए थे मेरे रिलेटिव्स के लिए। सो, यहाँ पर क्या होगा, chairs and tables had laid. अभी हैड लेड नहीं होता है, बीन आना चाहिए था इधर पे, तो ये गड़बड़ है। फिर वर लेड, हाँ भाई हो सकता है वर लेड, बिकॉज यहाँ पर वॉज वर तब आ सकता है जब ये सिंपल लेड रहा हो, तो ये डेफिनेटली पॉसिबल है। लेड अकेला पॉसिबल है नहीं बिकॉज ये पैसिव है। बीन लेड पॉसिबल है नहीं बिकॉज इसके साथ एक helping verb has, have, had कुछ भी नहीं दिया है ना क्वेश्चन में ना ऑप्शन में। सो आंसर हो गया option number B, were laid. और ये चेयर्स एंड टेबल्स अलग अलग हो गए, प्लूरल है तो आपने लग भी दिया वर। उसके साथ साथ ये रहा क्या होगा भाई, ये ऐसा रहा होगा the organisers laid chairs and tables for the family members, correct, और उसको बना दिया were laid. Easy, all right. चलो सिक्स्थ पे आ जाते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन है a big cake blank by my mother for me, और वर्ब दिया हुआ है गेट यानी लाया गया। तो मेरे लिए एक बड़ा सा केक मेरी मम्मी लेकर आई थी, ऐसा बोला गया होगा, या एक बहुत बड़ा केक मेरी मम्मी के द्वारा मेरे लिए लाया गया था। सो वॉज गॉट, भैया गेट गॉट गॉट है ना, यही पढ़ते हैं। वॉज गॉट हो सकता है अगर यहाँ गॉट रहा हो तो। नेक्स्ट अकेला गॉट पॉसिबल नहीं है। इस गेटिंग आ नहीं सकता क्योंकि आईएनजी का सिर्फ बीइंग यूज करते हैं पैसिव में, और गेट तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं है बिकॉज ये सिंपल प्रेजेंट है और गेट आता ही नहीं है, वी थ्री आता है। सो आंसर हो गया was got, a big cake was got by my mother for me. हुआ क्या होगा, ये रहा क्या होगा एक्चुअली में, my mother got a big cake for me, यही रहा होगा। क्लियर? ओके। सेवेंथ पे आते हैं, the cake blank by me with a knife. The cake blank यानी कट बाय मी, भैया अकेला कट नहीं आ सकता, आपको टू बी फैमिली का मेंबर या तो क्वेश्चन में मिल जाए या ऑप्शन में मिल जाए, नहीं है तो भैया ऑप्शन ए को हटा दो। बी है वर बीइंग कट, अभी वर बीइंग कट कब आएगा, जब ये रहा हो पास्ट कंटिन्यूअस, तो ये पॉसिबल तो है, इसको रख देते हैं। वॉज बीइंग कट, अभी इधर ही क्यों नहीं निपटा देते हैं इसको कि वॉज है कि वर है, तो भैया केक सिंगुलर है तो वर हटा दो। डी है हैड कट, अभी हैड कट अकेला नहीं आता, हैड बीन कट आता है, तो आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर सी। ये ऐसा रहा होगा I was cutting the cake with a knife, या फिर इसको कर दिया, अब आई को बना दिया बाय मी, द केक है तो the cake was being cut by me with a knife. Easy, all right. चलो एट्थ क्वेश्चन पे आते हैं।
एट्थ है a poem blank by me और वर्ब है रिसाइट करना। आप रिसाइट करते हो ना, रेसिटेशन नहीं होता है जब आपका um, क्या बोलते हो उसको, ओरल टेस्ट, तब आप पोअम सुनाते हो। तो यहाँ फंक्शन में भैया मेरी अचीवमेंट है, मैं होंगी अभी नाइन्थ या टेंथ स्टैंडर्ड में, ऐसा मान लेते हैं। तो सबने बोला बेटा एक पोअम सुना दो, तो वो सुना दी। सो द पोअम और a poem was recite by me, was recite नहीं कह सकते, आपको रिसाइटेड थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल करना कंपलसरी है passive voice में। हैज रिसाइटेड हो नहीं सकता, हैज बीन होना चाहिए था पहली बात। दूसरी बात ये प्रेजेंट है ही नहीं। थर्ड है वॉज रिसाइटेड, हाँ ये पॉसिबल है। बीन रिसाइटेड अकेला आ नहीं सकता, had been, has been, have been कुछ तो होता। सो आंसर क्या हो गया, option number C, was recited. So a poem was recited by me. Clear? Okay. Ninth पे आते हैं, dance blank by my parents. भैया डांस किया गया मेरे पेरेंट्स के द्वारा, किया कैसे पता चला, देखो डिड दिया हुआ है, ठीक है। अभी इधर क्या होगा, was done, was did do done, हाँ परफेक्ट पॉसिबल है। अकेला did we to आ नहीं सकता, ये होना चाहिए था वॉज डन, और ये एक्टिव हो गया did. Next were dancing, ING आता नहीं है, बीइंग आना चाहिए। नॉट पॉसिबल, अरे भाई नॉट पॉसिबल भी प्रेजेंट हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता, हमने देखा नहीं है जब हमको फ्यूचर कंटिन्यूस का दिया गया था बिगनर की या इंटरमीडिएट किसी एक क्वेश्चन में, राइट। सो यहाँ पर क्या पॉसिबिलिटी है देख लेते हैं। वॉज डन, अच्छा किया गया, तो क्या ये ऐसा रहा होगा, माय पेरेंट्स, ठीक है, बाय हट जाएगा और डांस्ड, राइट, ये ऐसा रहा होगा माय पेरेंट्स डांस्ड, और इसको फिर बना दिया गया होगा डांस, क्योंकि नॉर्मल फॉर्म रखोगे, was done by my parents. जब हमारे पास होता ही नहीं है कुछ ऐसा वर्ब you know, तो हम did do done ये सब कुछ उठा के नहीं ले आते हैं, जो हमने एक दो बार देखा भी है। जैसे विश और होप में हम it is wished, it is hoped कर देते हैं। तो ये छोटी छोटी चीजें हमने क्वेश्चंस के रूप में सीखी हुई हैं। सो यहाँ पर ये चीज बिल्कुल क्लियर है कि वॉज डन पॉसिबल है, साथ ही साथ ये नॉर्मल सा टेंस है वी टू, जिसका हम पॉसिबल कन्वर्जन देख चुके हैं। So definitely not possible answer तो नहीं है, आंसर क्या हो जाएगा, सीधे सीधे option number A, dance was done by my parents. Clear? All right, चलिए टेंथ पे आते हैं। Before the party ended many delicacies blank by us. So यहाँ दिया है हैड एट, भैया हैड बीन ईटन होना चाहिए, ठीक है, हैड बीन ईटन, हाँ बिल्कुल पॉसिबल है, हैड बीन अगर ये पास्ट परफेक्ट रहा हो तो। वर ईटिंग नहीं भैया, आईएनजी में बीइंग होता है, और वॉज ईटन हाँ हो सकता है अगर यहाँ पर ईटन रहा हो तो, एट रहा हो तो। सो आंसर डी भी पॉसिबल है। यानी अब आपको यहाँ पर चूज करना है कि आप यहाँ पास्ट परफेक्ट की बात कर रहे हो या फिर आप बात कर रहे हो सिंपल पास्ट की। किसकी बात कर रहे हो? सिंपल पास्ट की। क्यों? क्योंकि भैया हैड बीन ईटन तो तभी होगा जब यहाँ पर दिया रहा हो हैड ईटन, और यहाँ वॉज ईटन तभी पॉसिबल होगा जब यहाँ एट रहा हो। तो देखिए, before the party ended many delicacies blank by us. भैया यहाँ ये बोल रहे हैं पार्टी खत्म होने के पहले बहुत सारी डेलिकेसीज हम खा चुके थे, खाने की बात हो रही है। तो यहाँ आप ये चीज समझ रहे हैं कि ये पास्ट परफेक्ट ही है, क्योंकि पास्ट के एक एक्शन के पहले एक ऑलरेडी एक्शन पास्ट में स्टार्ट होकर खत्म हो चुका होता है, तभी तो उसको पास्ट परफेक्ट बोलते हैं। यानी टेंस पढ़ा है उसी का रूल यहाँ अप्लाई करना है, राइट। सो वही चीज हुई, पार्टी खत्म होने के पहले जो सिंपल पास्ट है, हम ऑलरेडी बहुत सारी खाने की चीजें खा चुके थे, तो पास्ट परफेक्ट, यानी कि ये ऑप्शन नंबर डी गलत हो जाएगा, आंसर हो जाना चाहिए हैड बीन ईटन। सो ये होता है जैसे आप चूज करते हो भैया कि कौन सा पर्टिकुलर आंसर सही होने वाला है, डिपेंडिंग कि आपको क्लियर है कि नहीं कि कौन सा टेंस है। डन, ओके चलो इलेवेंथ क्वेश्चन पे आते हैं। I blank a long life by my family members. I wish, भैया विश एक्टिव है, पैसिव नहीं है। विश्ड अकेला भी एक्टिव है, पैसिव नहीं है। देन वॉज विश्ड बिल्कुल पॉसिबल है पैसिव में। इज विशिंग पॉसिबल नहीं है। सो सीधे सीधे आंसर मिल गया, I was wished a long life by my family members. रहा क्या होगा, my family members wished a long life to me या for me. Clear? So answer हो गया वॉज विश्ड। डन, ओके चलिए ट्वेल्थ क्वेश्चन पे आ जाते हैं। ट्वेल्थ है the celebration blank a lot by me. The celebration was enjoyed. अभी वॉज एंजॉयड बिल्कुल सही है क्योंकि पैसिव पॉसिबल है, अगर ये एंजॉयड रहा हो तो। सिर्फ एंजॉय पॉसिबल नहीं है, सिर्फ एंजॉयड भी पॉसिबल नहीं है बिकॉज ये पैसिव है। हैड बीन एंजॉइंग नहीं होता, एंजॉयड होता है, यानी आंसर हो जाएगा enjoyed. The celebration was enjoyed a lot of a lot by me. रहा क्या रहा होगा, I enjoyed the celebration a lot. Easy. So answer क्या हो गया, ऑप्शन नंबर ए। और इस तरीके से आपका पहला पैराग्राफ तो डन है भाई। आई होप तीन चार चीजें तो मिल गई, समझ आ गई कि पास्ट परफेक्ट है कि नहीं, कैसे पता चलेगा। सिंपल पास्ट में है, स्टार्टिंग से ही चूज कर लिया, और आपको कहीं ना कहीं ऑप्शंस के थ्रू हिंट मिल जाएगी कि आपको ये फ्यूचर सिंपल प्रेजेंट या सिंपल पास्ट कैसे अप्रोच करना है। क्लियर? ओके चलो अब आते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ पे जो आपके क्वेश्चन 13 से लेके 22 को कवर करने वाला है। तो पैराग्राफ चाहो तो पढ़ सकते हो, चाहो तो नहीं पढ़ो, ठीक है, वैसे टाइम वेस्ट होता है पढ़ने में, बट हम पता है पढ़ते क्यों है पैराग्राफ, ताकि इतना क्लियर मिल जाए हमको एक थॉट की किस बारे में बात हो रही है, साथ ही साथ ये चीज़ पहले हो चुकी है कि अब होने वाली है, etcetera etcetera. So every year the sports day of my school blank by me, the news about the sports day of this year blank by the principal. अच्छा, स्कूल के किसी स्पोर्ट्स डे की बात हो रही है, मेरे बारे में बात हो रही है, साथ ही साथ प्रिंसिपल की भी बात हो रही है कि उन्होंने कुछ तो स्पोर्ट्स डे के बारे में कहा है, न्यूज बताइए I guess. A lot of happiness blank in the school by me, बहुत ज्यादा खुशी में भी देखी गई है स्कूल में। It was a few weeks away but the arrangements blank by us. Arrangements की बात हो रही है, मतलब स्पोर्ट्स डे के जो अरेंजमेंट है उसकी बात हो रही है। The sports day of our school blank by our principal, हमारे प्रिंसिपल शायद स्पोर्ट्स डे वगैरह बोलते हैं कि ये पार्टिसिपेट करो and everything. The chief guest blank by her, her कौन है, principal. A few days in advance preparation for sports day blank, the chief guest blank by the principal. The whole organisation was blank by the chief guest. I blank an award for all the preparations by the principal. अब इधर बोल रहे हैं स्पोर्ट्स डे के बारे में कि भैया न्यूज बताइए या व्हाटएवर, और पता चल जाएगा पहले वाले से ही अगर ये पास्ट में होगा तो ये पूरा ही पास्ट है, अदरवाइज कुछ भी हो सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ अवार्ड, ऐसा भी हो सकता है मुझे अवार्ड मिल चुका है, राइट। तो मतलब कुछ क्लियर नहीं हुआ, बस ये स्पोर्ट्स डे की बात हो रही है। अब फटाफट से पहला ऑप्शन देख ही लेते हैं। So every year the sports day of my school blank by me. Every year the sports day of my school is wait, is waited, is waited for, wait. अभी देखो इज वेट अकेला आ नहीं सकता बिकॉज हमें वी थ्री चाहिए होता है पैसिव में। इज वेटेड बिल्कुल हो सकता है जब अगर ये, अ, वेट रहा हो, राइट, और सिंपल, अ, प्रेजेंट है तो बन जाता है इज एम आर और फिर वी थ्री, तो is waited. Is waited for, अच्छा यहाँ फॉर है यहाँ नहीं है तो रख सकते हैं इसको भी। साथ ही साथ वेट अकेला नहीं आ सकता पैसिव में। सो इज वेटेड या इज वेटेड फॉर, भैया आप हमेशा ऐसे ही बोलते हैं I have to wait for this, wait के साथ फॉर आपको मिलता ही है, है ना, किसी चीज का इंतजार कर रहे हो तो वेट फॉर करोगे। So every year the sports day of my school is waited for by me, ये क्या रहा होगा, I wait for the sports day of my school every year, correct. So I wait for the रहा होगा, सो ये क्या हो जाएगा, is waited for. So answer option number C हो जाएगा। क्लियर? सो हर साल जो है स्पोर्ट्स डे के लिए मैं वेट करता हूँ। तो पहला तो चीज पास्ट वगैरह को क्लियर नहीं कर रहा है। अब हमें सेकंड क्वेश्चन यानी फोर्टींथ से समझना पड़ेगा। The news about the sports day of this year blank by the principal. पहला ऑप्शन वॉज गिवन, क्या गिवन वी थ्री है? बिल्कुल। क्या वॉज गिवन पैसिव में होता है? डेफिनेटली, तो ये एक पॉसिबल ऑप्शन है। ऑप्शन बी दिया है गेव, अभी गेव है second form of verb, second form of verb passive में नहीं यूज करते हैं तो इसको उड़ा दो। थर्ड हो गया बीइंग गिवन, भैया बीइंग है आईएनजी फॉर्म तो बिल्कुल सही है, गिवन वी थ्री है तो क्या टिक कर दें? अरे नहीं, हेल्पिंग वर्ब किधर है? ऑप्शन में दिया है? नहीं। क्वेश्चन में दिया है? नहीं, तो ऑप्शन सी भी हटा दो। डी क्या है? वॉज गिविंग, भैया आईएनजी फॉर्म सिर्फ बीइंग ही है जो पैसिव एक्सेप्ट करता है, बाकी ऑप्शन डी में गिविंग पॉसिबल नहीं है, यानी आंसर आपका सीधे सीधे ऑप्शन नंबर ए आ गया, वॉज गिवन। सो आपको हिंट मिल गई कि पूरा का पूरा पैराग्राफ पास्ट टेंस में है। कैसे? The news about the sports day of this year was given by the principal, यानी प्रिंसिपल जो भी हैं उन्होंने इस साल के स्पोर्ट्स डे की न्यूज दे दी थी, वॉज गिवन। क्लियर? ऑलराइट, चलो फिफ्टींथ पे बढ़ते हैं। फिफ्टीन कह रहा है a lot of happiness blank in the school by me. So a lot of happiness, saw, saw क्या है? See, saw, seen, V two, V two जो है पैसिव में होता ही नहीं है, सिर्फ वी थ्री होता है। सेकेंड कुड बी सी, अच्छा ये तो मॉडल वर्ब है, मॉडल वर्ब का क्या होता है भैया आपका स्ट्रक्चर? मॉडल वर्ब, फिर आप लिखते हो बी और फिर लिखते हो वी थ्री, करेक्ट। तो ये आपका स्ट्रक्चर फॉलो होना चाहिए मॉडल वर्ब, क्योंकि मॉडल वर्ब हमेशा base form of verb use करता है तो एक वी वन बी बनता है और वी थ्री तो चाहिए बिकॉज ये पैसिव है, तो कुड बी सी नहीं हो सकता, कुड बी सीन होना चाहिए, तो ऑप्शन बी भी हटा दो। थर्ड है बी सीन, भैया बी तो आ गया, सीन भी आ गया, अभी बी के पहले का मॉडल वर्ब किधर है? ना क्वेश्चन में ना ऑप्शन में, तो ये इनकम्प्लीट है। और डी है कुड बी सीन, अरे परफेक्ट मिल गया modal verb be V three, so answer हो गया आपका ऑप्शन नंबर डी।
So a lot of happiness could be seen in the school by me, यानी मेरे द्वारा बहुत ज़्यादा खुशी स्कूल में देखी गई कि भैया कितने ज़्यादा एक्साइटेड थे लोग कि स्पोर्ट्स डे आ रहा है, राइट। सो यहाँ पर आपका could be seen क्या बता रहा है, अगेन पास्ट टेंस। तो अब तो पक्का हो गया कि पूरा पैराग्राफ पास्ट में ही हमको अटेम्प्ट करना है। सिक्सटीन्थ का देखते हैं। सिक्सटीन कह रहा है it was a few weeks away but the arrangements blank by us. भैया अभी कुछ हफ्ते थे स्पोर्ट्स डे को आने में, but the arrangements blank by us. So the arrangements had already been started. देखो कभी भी वर्ब के बीच में अगर कोई भी ऐसा डिस्ट्रैक्शन आपको दिख रहा है, कोई एक्स्ट्रा वर्ब, उसको ना कुछ देर, कुछ देर के लिए हटा दो, मत देखो उसको, ऑलरेडी पे ध्यान मत दो। अभी आप वर्ब के हिसाब से समझो कि कौन सा वाला ऑप्शन बेटर है। सो हैज ऑलरेडी बीन, ये जो दिया हुआ है ऑलरेडी हटा के पढ़ो, हैड बीन स्टार्टेड, हाँ बिल्कुल हैड है, बीन हो गया वी थ्री, स्टार्टेड क्योंकि ये रहा होगा हैड स्टार्टेड तो पॉसिबल है। हैज बीन स्टार्टेड, भैया हैज बीन स्टार्टेड नहीं हो सकता, ये पास्ट की बात कर रहा है पूरा पैराग्राफ, हम प्रेजेंट का ऑप्शन चूज नहीं करेंगे। थर्ड है हैड स्टार्टेड, भैया हैड स्टार्टेड तो सिंपल वाला हो गया पास्ट परफेक्ट active voice, हमें पैसिव चाहिए तो इसको भी हटा दो। डी है ऑलरेडी स्टार्टेड और ये भी पॉसिबल नहीं है बिकॉज यहाँ पे स्टार्टेड हो गया we to और we to active होता है। सो आंसर क्या हो गया आपका ऑप्शन नंबर ए, अब ऑलरेडी पढ़ सकते हो। So it was a few weeks away but the arrangements had already been started by us. कुछ हफ्ते थे अभी स्पोर्ट्स डे में, बट उसके अरेंजमेंट्स हमने पहले ही शुरू कर दिए थे या पहले ही स्टार्ट कर दिया था। क्लियर? क्या रहा होगा ये बाय अस यानी वी होगा। सो वी हैड स्टार्टेड या we had already started the arrangements, it was, या फिर ऐसे it was a few weeks away but we had already started the arrangements, ऐसा रहा होगा ये एक्टिव में। तो पैसिव में क्या हो गया, had already been started. Easy. Okay, seventeenth पे आते हैं। The sports day of our school blank by our principal. The sports day of our school blank by our principal. So the sports day of our school have been organized. भैया have been organized बिल्कुल हो सकता है, बट ये प्रेजेंट है, ठीक है, हम बोल रहे हैं उस वक्त जो भी हुआ था। चलो रख लो इसको, अगर प्रेजेंट में भी चूज करना है तो बाकी के ऑप्शंस देख लो। ऑर्गेनाइज्ड, ऑर्गेनाइज्ड क्या है, we to, we to possible नहीं है, हटा दो। वॉज ऑर्गेनाइज्ड बिल्कुल पॉसिबल है अगर ये ऑर्गेनाइज्ड रहा हो तो। वर ऑर्गेनाइज्ड भी पॉसिबल है, ऑप्शन देख लो क्या है, सब्जेक्ट क्या है, स्पोर्ट्स डे, तो वॉज आएगा, वर नहीं आएगा, स्पोर्ट्स डे एक ही है। So the sports day of our school blank by our principal, भैया हैव बीन ऑर्गेनाइज्ड करा जाता है या फिर किया गया था। आप बात कर रहे हो पास्ट की, है ना, ऑलरेडी सब पास्ट पास्ट में चल रहा है, तो आप उसी साल की बात कर रहे हो, दिस ईयर। सो आंसर क्या हो जाना चाहिए, ऑप्शन सी वॉज ऑर्गेनाइज। अगर ये नहीं होता तो फिर ऑप्शन ए के साथ जा सकते थे कि भैया हर साल किया जाता है, बट क्या लिखा है every year it is organised by our principal? नहीं, इस साल की बात हो रही है। So the sports day of our school was organised by our principal. Already एक स्पोर्ट्स डे हो चुका है, उसके बारे में कोई कहानी लिख रहा है, तो ये पास्ट की बात है। डन, ओके चलो एटीन्थ पे आते हैं।
एटीन्थ है the chief guest blank by her, the chief guest were invited. भैया चीफ गेस्ट एक ही है तो वर तो हो नहीं सकता, वॉज इनवाइटेड हो सकता है, हैव बीन इनवाइटेड होता है, और बीन इनवाइटिंग नहीं होता, बीइंग इनवाइटेड होता है, वो भी वॉज वर किसी के साथ। So the chief guest answer मिल गया आपको वॉज इनवाइटेड बाय हर, यानी प्रिंसिपल के द्वारा बुलाया गया। So the principal invited the chief guest या she invited the chief guest, और शी कौन है, द प्रिंसिपल। क्लियर? ओके, चलिए नाइनटीन्थ की बात करते हैं। A few days in advance preparation for sports day blank. कुछ दिनों पहले ही, लाइक अभी बहुत टाइम था स्पोर्ट्स डे को आने में, बट एडवांस में ही क्या हुआ, preparation for sports day was being done, done, were being done या वॉज बीइंग डन। देखिए इधर क्या दिया है कि बस एडवांस में लाइक कुछ दिनों को, अम, थे अभी, ठीक है, या कह सकते हो चलो एक दो हफ्ते थे अभी, बट एडवांस में ही जितनी भी प्रेपरेशन थी, तैयारी थी स्पोर्ट्स डे की, वॉज बीन डन, उसे कर लिया गया था। अभी डांस वाला नहीं था जिसमें हमने डन का यूज किया, वैसे यहाँ रहा होगा डिड डू डस के कुछ हमको यूज करना पड़ रहा है, ठीक है। अभी वॉज बीन डन क्या पॉसिबल है? नहीं, बिल्कुल नहीं है भैया, वॉज थोड़ी होता है, has have had been done होता है, तो वॉज हटा दो, यानी ऑप्शन ही उड़ा डालो। बी क्या है, डन, अकेला डन, नॉट पॉसिबल बिकॉज ये पैसिव है। Were being done, were being done again हो सकता है क्या? हाँ, बीइंग हो सकता है अगर ये रहा हो were doing, correct, were doing क्या हो जाता है, वर बीइंग डन, तो ये डेफिनेटली क्लियर है। बट यहाँ प्रेपरेशन है सब्जेक्ट, तो ये सिंगुलर होना चाहिए, तो वर हटा दो, वॉज बीइंग डन। अच्छा, यहाँ पास्ट कंटिन्यूस का इस्तेमाल हुआ है, सो आंसर हो गया option number D, was being done, यानी कि a few days in advance preparation for sports day was being done, या फिर कह सकते हैं a few days in advance we were preparing for sports day. अभी यहाँ आप बोल रहे हो वी कैसे आया, जरूरी है आपको by us, by him, by her दे ही दे, नहीं, पैसिव बोल दिया ना, पैसिव है तो कुछ चीजें हटा भी सकते हैं, आपको कॉमन सेंस यूज करना है वहां पर। क्लियर? सो इस तरीके से भी क्वेश्चंस में आपको डेफिनेटली, uh, यू नो एक तरीके से क्या बोलूँ, ट्रैप बिछाया जाता है। एक तो ये अचीवर्स, दूसरी बात आपका पैराग्राफ, तीसरी बात एक्टिव पैसिव कितना आता है वो चेक करना, तो आपको ऐसे क्वेश्चंस भी दे देता है। तो जरूरी नहीं है आपको बाय अस, बाय हिम ये सब दिया जाए। क्लियर? ओके, चलिए ट्वेंटी पे आते हैं। The chief guest blank by the principal, the chief guest been welcomed. भैया बीन वेलकम्ड नहीं, had been, have been, has been कुछ होना चाहिए था, ऑप्शन ए हट गया। अकेला welcomed again not possible, was welcomed हो सकता है अगर ये अकेला वेलकम्ड रहा हो तो, सो ऑप्शन सी भी पॉसिबल है। बीइंग वेलकमिंग नहीं होता है, being welcomed again was were is am are इन सबके साथ। सो आंसर हो जाता है the chief guest was welcomed by the principal. क्या रहा होगा, the principal welcomed the chief guest. Done. Okay, चलिए 21 पे आते हैं।
21 है the whole organisation was blank by the chief guest. पूरे के पूरे ऑर्गेनाइजेशन को, पूरे के पूरे स्कूल को चीफ गेस्ट ने क्या किया, कॉन्ग्रेचुलेट किया है। So the whole organisation was congratulated by the chief guest. क्या ये पॉसिबल है? अरे नहीं, अकेले थोड़ी वर्ब पॉसिबल होता है कॉन्ग्रेचुलेटेड, वॉज वर तो होना चाहिए। तो ध्यान से देखो ना, है तो वॉज इधर। तो कभी कभी हेल्पिंग वर्ब या टू बी फैमिली का मेंबर आपको क्वेश्चन में ही दे दिया जाता है, तो ऑप्शन को सीधे सीधे एलिमिनेट मत कर देना बिना चेक किए कि क्या हेल्पिंग वर्ब या टू बी फैमिली का वर्ब दिया है क्वेश्चन में कि नहीं। सो ये बिल्कुल पॉसिबल है। बीन कॉन्ग्रेचुलेटेड वॉज बीन होता नहीं है, वॉज हैड बीन नहीं होता है, वॉज वर नहीं होता है, समझे? यानी इधर ध्यान नहीं गया होता ना तो आप इनमें से कोई एक ऑप्शन को टिक कर देते और वो कौन सा होता, ऑप्शन नंबर सी या option number D, right. So answer क्या हो जाता है आपका, ऑप्शन ए, बिकॉज ये मिलके बन जाता है वॉज कॉन्ग्रेचुलेटेड। क्या रहा होगा, the chief guest congratulated the whole organisation, so the whole organisation was congratulated by the chief guest. Done, alright. चलिए twenty second, I blank an award for all the preparations by the principal. भैया पूरी तैयारियों के लिए मुझे अवार्ड दिया गया, ऐसा ही बोल रहे होंगे। So I was been given, अच्छा ठीक है, वॉज बीन गिवन होता है क्या? बिल्कुल नहीं होता, ये हैड बीन गिवन होता है, तो ऑप्शन ए हटा दो। बी क्या है, गेव। अभी गेव क्या है, गिव गेव गिवन, तो ये भी नहीं हो सकता, क्यों? क्योंकि अकेला गेव नहीं रख सकते। Option number C was given, क्या वॉज गिवन यूज कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। हैड गिवन भैया हैड बीन गिवन होता है, तो ये भी हटा दो, यानी आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी। अब देख लो यहाँ पे I was given an award for all the preparation by the principal, मुझे एक अवार्ड दिया गया था। अगर पहले वाले कुछ क्वेश्चंस में आप कंफ्यूज थे कि वो प्रेजेंट परफेक्ट यूज करते कि नहीं, तो अभी देखो वॉज गिवन, मुझे मिला था अवार्ड, यानी ऑलरेडी हो गया एनुअल फंक्शन, ठीक है, स्पोर्ट्स फंक्शन ऑलरेडी हो गया। So I was given an award for all the preparations by the principal, ये क्या दिया रहा होगा, the principal gave an award to me for all the preparations. Clear? So answer हो गया आपका ऑप्शन नंबर सी। इस तरीके से आपके पैराग्राफ वाले क्वेश्चंस तो डन, पहला पैराग्राफ, सो सेकंड पैराग्राफ, आपने 22 क्वेश्चंस क्लियरली समझ लिए होंगे कि कैसे पैराग्राफ को अटेम्प्ट करते हैं। अब मैंने आपको क्या बोला था कि आज के वीडियो में आपको एक नया कॉन्सेप्ट सीखने को मिलेगा जो मैंने जानबूझ के इंट्रोडक्शन में नहीं पढ़ाया था, और आपको क्या बोला था कि हम क्वेश्चंस वाले वीडियो में पढ़ेंगे, क्योंकि इंट्रोडक्शन में इतने सारे रूल्स थे कि मैं नहीं चाह रही थी कि ये वाला जो रूल है वो आपके दिमाग में खिचड़ी बना दे और आप समझ ही ना पाओ कि कब कौन सा रूल अटेम्प्ट करना है। तो आज का वीडियो अगेन क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अब हम पढ़ने वाले हैं कुछ इस तरीके के क्वेश्चंस को सॉल्व करने का तरीका। देखो ये क्वेश्चन कह रहा है choose the most appropriate passive voice conversion of the following sentence. Passive voice बनाना है। क्वेश्चन है this dress feels rough, this dress feels rough. अभी इधर क्या चेंज करोगे बताओ? दिस ड्रेस हो गया सब्जेक्ट, चलो ठीक है, ऑब्जेक्ट कुछ है नहीं, हम रफ को मानेंगे, तो क्या ये लिखेंगे rough is felt by this dress. अरे ये ड्रेस क्यों फील करेगी रफ, ऐसे थोड़ी बोल रहे हैं, ये बोल रहे हैं कि हम जब ड्रेस को छूते हैं तो हमको इसको खुरदुरी लगती है, ड्रेस रफ लगता है कपड़ा।
तो ये जो क्वेश्चंस होते हैं ना, ये ऑलरेडी थोड़े थोड़े पैसिव जैसे सुनाई देते हैं और इन्हें हम क्वासी पैसिव कह देते हैं। तो इनको चेंज करने के लिए अलग ही आपको ऑप्शंस मिलेंगे और आपने ऐसे पढ़ ही नहीं है नॉर्मल वाले रूल्स में, क्योंकि इनको सॉल्व करने का एक अलग तरीका होता है। अभी कैसे सॉल्व करना है वो देख लें, फिर इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको कॉन्सेप्ट दिखा देती हूँ। भैया एक टाइप के पैसिव सेंटेंसेस कहलाते हैं quasi passive. What is the word quasi? इस क्वासी शब्द का मतलब क्या है? This means almost और टू अ सर्टेन एक्सटेंट, यानी बिल्कुल लगभग पैसिव या बहुत ही लाइक एक बाउंड्री का बस डिफरेंस है। सो, बिल्कुल ऑलमोस्ट पैसिव है ये या लगभग पैसिव है, ठीक है। तो कुछ सेंटेंसेस जो दिखते पैसिव हैं बट होते एक्टिव हैं, उनको कन्वर्ट करने का जो पूरा ये जो सिस्टम है ना, वो आपको अलग से पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। So when a verb is active in form but passive in sense, it is called quasi passive. कोई भी सेंटेंस अगर होता क्या है एक्टिव, ठीक है, वो है क्या एक्टिव इन फॉर्म, कि उसका जो वर्ब वर्ब है वो सब active voice में दिया है, बट दिख ऐसा रहा है या पढ़ते वक्त हमको ऐसा लग रहा है कि यार ये तो passive voice है, तो इन सेंटेंसेस को चेंज करने के लिए अलग से रूल्स फॉलो करने पड़ते हैं और वो रूल्स आपको अब ध्यान से समझने हैं। बट उसके पहले देख लो कि ये सेंटेंस दिखते कैसे हैं। सबसे पहले हनी टेस्ट स्वीट, भाई शहद जो होता है, हनी जो होता है वो मीठा होता है इन टेस्ट। अभी इधर बात हो रही है हनी टेस्ट स्वीट, तो कब सब्जेक्ट करोगे आइडेंटिफाई, कब करोगे वर्ब आइडेंटिफाई, फिर ऑब्जेक्ट, फिर कुछ स्विच करने के लिए ही नहीं है, क्या वर्ब लगाएं, क्या टेंस है, कुछ समझ नहीं आएगा, राइट। और अगर आप उस तरीके से सॉल्व कर भी लोगे ना, आपका मीनिंग ही नहीं निकलेगा, कुछ कुछ अलग ही हो जाएगा मीनिंग। तो इसीलिए गलती से भी जो हमने रूल्स पढ़े हैं वो इन सेंटेंसेस में मत लगा देना, ठीक है, क्योंकि इनके लिए एक अलग डेफिनेशन है of rules that we are going to understand in just few minutes. But right now let's just understand the second example. क्या है? The factory is building. कुछ कुछ सेंटेंसेस हैं जहां देखो आपको टू बी फैमिली का मेंबर नहीं दिख रहा, कुछ सेंटेंसेस हैं जहां पे टू बी फैमिली का मेंबर दिखता है। अब इन दोनों के ही प्रकार जो हैं वो आपको समझने हैं in the form of rules. Clear? Alright, चलो। So you have three different types of rules that you need to follow. तीन तीन अलग प्रकार के रूल्स हैं, यानी you will get rule 1 to rule 5, ये पहला सेट है। Then again I will give you 4 rules, वो सेकंड सेट है, और तीसरा भी एक और सेट है। तो ध्यान से समझना है, डिफिकल्ट कुछ नहीं है, बहुत आसान हो जाएंगे आपके लिए। बट ये चीज क्लियर रखो कि पहला जो सेट ऑफ रूल है और जो दूसरा सेट ऑफ रूल्स हैं, ये दोनों के दोनों आप यूज कर सकते हो। बस ऑप्शन से समझ जाना कौन सा वाला रूल जो है वो अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो पहला हम ये सेट समझ लेते हैं। So rule 1 says the subject of the sentence remains the same. पहला रूल क्या होता है कि जो भी सब्जेक्ट है उसको एज इट इज रख दो। सब्जेक्ट आइडेंटिफाई करना आता है, कितनी बार कर लिया हमने, है ना, तो सब्जेक्ट को एज इट इज रखो। Any form of to be verb that is is am are, पहला वी वन के लिए is am are, V two के लिए वॉज वर, बीन हो गया परफेक्ट के लिए और बीइंग हो गया वी वन I N G के लिए। इनमें से जो भी आपको लग रहा है वर्ब दिया है उस हिसाब से टू बी फैमिली का मेंबर रख दो। सो यहाँ टू बी लिख दूं मैं, थर्ड रूल देखते हैं। थर्ड कहता है to be verb is followed by the complement. भैया जो भी सब्जेक्ट है वो कैसा है, वो उसकी तारीफ हुई कॉम्प्लीमेंट, या उसकी बुराई हुई, ठीक है। तो जो भी दिया हुआ है कॉम्प्लीमेंट वगैरह वो आप नेक्स्ट रख दो, ठीक है भैया रख दिया। नेक्स्ट रूल क्या है, the complement is followed by when it is या when it was, when they are या when they वर। अभी क्या डिफरेंस है देखो, इट और दे में क्या डिफरेंस है, इट एक है, दे बहुत सारे हैं। इज क्या है, जब ये सिंगुलर होता है और प्रेजेंट होता है। वॉज क्या है, सिंगुलर होता है और पास्ट होता है। आर क्या है, प्लूरल है, प्रेजेंट है। और वर क्या है, प्लूरल है और पास्ट है। तो अगर आपका सब्जेक्ट सिंगुलर है तो व्हेन इट इज या व्हेन इट वॉज में से कुछ यूज करना। टेंस सिंगुलर हो, प्रेजेंट होगा तो व्हेन इट इज, पास्ट होगा तो व्हेन इट वॉज। वैसे ही अगर आपका सब्जेक्ट प्लूरल है तो व्हेन दे आर या व्हेन दे वर यूज करना। अगर वो प्रेजेंट टेंस होगा तो व्हेन दे आर और पास्ट टेंस होगा तो when they were. So depending on the subject and depending on the tense कि वो सिंगुलर है, प्लूरल है, टेंस प्रेजेंट है, पास्ट है, आप यहाँ पर व्हेन और यहाँ आपको मैंने ब्रैकेट दे दिया it is, it was, they are, they were use कर लेना। लास्ट आपको क्या करना है भैया, पैसिव है, क्या मिसिंग है, third form of verb. So when it is, when it was, when they are, when they were is followed by third form of verb. Clear? तो पहला रूल क्या है, subject, to be, complement, when it is, when it was, when they are, when they were plus third form of verb. Easy. चलो एक एग्जांपल सॉल्व करते हैं और ये जो रूल जो नीचे लिखा हुआ है इसको नहीं रब करेंगे क्योंकि अभी दो और पढ़ने हैं तो कंपेयर कर लेंगे, ठीक है। चलो क्वेश्चन देख लो। द मेडिसिन टेस्ट बिटर, तो ये आपको दिया हुआ है क्वेश्चन, क्या दिया है, द मेडिसिन टेस्ट बिटर, दवाई जो है वो कड़वी है टेस्ट में। अभी इधर क्या करोगे, सब्जेक्ट को एज इट इज रखो, सबसे पहले तो रख दिया द मेडिसिन। फिर बोल रहे हैं टू बी फैमिली, अभी टू बी फैमिली में क्या रखोगे भैया, टेस्ट का एस फॉर्म दिया है, सिंपल प्रेजेंट है, वी वन है तो इज रखेंगे क्योंकि मेडिसिन भी एक है, so the medicine is done. फिर बोला कॉम्प्लीमेंट रखो, बुराई की है भैया, कड़वी दवाई है तो बिटर रख दिया बिटर। फिर रखो when it is, when it was या when they are, when they were, भैया सिंगुलर है तो व्हेन इट रखेंगे, प्रेजेंट है तो इज रखेंगे, सो व्हेन इट इज। फिर रखोगे वी थ्री, वी क्या है, टेस्ट, टेस्ट का वी थ्री टेस्टेड हो गया, the medicine is bitter when it is tasted. Easy. तो कभी भी अगर ऐसे सेंटेंसेस देखे हैं क्लियर हो गया होगा कि ये है जो क्वासी पैसिव होते हैं, ठीक है। सो दिस मेडिसिन या the medicine is bitter when it is tasted. पहला रूल क्लियर हो गया, सब्जेक्ट, टू बी फैमिली का member, complement, when it is, when it was, when they are, when they were, फिर third form of verb. Done, alright. चलो अब बात करते हैं इसी क्वेश्चन को एक और तरीका सॉल्व करने का। इसी क्वेश्चन को सेकंड रूल है जो हमें पढ़ना है, तो आपको ऑप्शन में कौन सा रूल दिया है वो सोचते हुए, वो एनालाइज करते हुए आप रिस्पेक्टिव रूल लगा देना। चलो सेकंड रूल देखते हैं।
The subject of the sentence remains the same. अच्छा ठीक है, ये जो सब्जेक्ट है वो सेम रहेगा, डन। फिर क्या बोला है, any form of to be verb as per the tenses used. अच्छा ठीक है, वही कहानी, टू बी फैमिली का मेंबर यूज करना है। To be is followed by V three. अच्छा मतलब अब कॉम्प्लीमेंट when इस सबका रोल नहीं है क्या, इधर पे वी थ्री कर दो, चलो ठीक है वी थ्री रख दिया। फिर क्या बोल रहे हैं, V three is followed by the complement of the sentence. ओ यानी ये when it is when it was नहीं आएगा, अब इधर कॉम्प्लीमेंट आ जाएगा। इजी हो गया। तो क्या करोगे, सब्जेक्ट टू बी फैमिली का कोई भी member as per the tense, उसके बाद थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब और उसके बाद कॉम्प्लीमेंट। ये हो गया आपका दूसरा रूल। चलो भैया इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। वही सेंटेंस है, द मेडिसिन टेस्ट बिटर। क्या करोगे, सब्जेक्ट रख दिया, टू बी इज ऑलरेडी पता है क्यों, अभी अभी समझा। फिर बोला है वी थ्री, चलो टेस्टेड, फिर बोला कॉम्प्लीमेंट, चलो bitter. The medicine is tasted bitter, ये भी पैसिव है, ठीक है। So the medicine is bitter when it is tasted या the medicine is tasted bitter, ये भी सही है। तो दोनों तरीके एक ही प्रकार के सेंटेंसेस के लिए हैं क्वासी पैसिव में। आपको ऑप्शन में क्या दिया है वो रूल अप्लाई कर दो, इजी हो गया, डन, ऑल राइट। अब हम बात करेंगे तीसरे टाइप के सेंटेंस की। ये मैं रब करूं कि नहीं, चलो ठीक है, आई गेस हम इधर लिख लेते हैं कि subject to be third form of verb complement. I hope ये क्लियर है, ठीक है। सो ये हो गया क्या आपके दो रूल्स। अब थर्ड रूल क्या है, तीसरे टाइप के questions. If to be verb is present after the subject of the sentence, it is changed to passive voice according to the following rules. अगर किसी क्वेश्चन में ऑलरेडी टू बी फैमिली का मेंबर हो, अभी तक नहीं था तो हम लगा रहे थे, अगर हो टू बी फैमिली का मेंबर तो फिर रूल्स चेंज होंगे। कैसे? अभी अगेन सब्जेक्ट वैसा का वैसा ही रहेगा, तो यहाँ लिख लेते हैं सब्जेक्ट तो वैसा का वैसा रहने वाला है, ठीक है। फिर क्या करना है, to be verb mentioned in the sentence is used. अच्छा ठीक है, जो दिया हुआ है वही का वही आपको एज इट इज कॉपी करना है, यहाँ दिमाग से लगाना है, इधर कॉपी करना है। वाह कितनी बढ़िया बात है, चीटिंग करना सिखा रहे हैं। Next, to be is followed by being. क्या बीइंग यहाँ पर आ जाता है आईएनजी वाला टू बी बीइंग, फिर being is followed by V three, इधर आ गया वी थ्री, और वी थ्री के बाद आता है कॉम्प्लीमेंट। समझे कि पहला रूल कहता है subject to be complement when it is plus V three, फिर subject to be V three complement, ये एक प्रकार के सेंटेंस। अगर क्वेश्चन में पहले से ही टू बी मेंबर है तो सब्जेक्ट जो मेंबर दिया है वो, फिर बीइंग, फिर वी थ्री, फिर कॉम्प्लीमेंट। क्वेश्चन सॉल्व करें इसका, देखो The wall is painting, क्या दिया है? द वॉल इज पेंटिंग, यानी वॉल पे पेंट हो रही है। सो वॉल दिया है बट इज भी तो दिया है, तो फिर ये रूल्स अप्लाई नहीं होंगे, ये रूल अप्लाई होगा। कर दो भैया, Subject the wall, to be वही का वही तो इज, फिर लगाओ बीइंग लगा दिया, फिर रखो वी थ्री रख दिया, अभी कॉम्प्लीमेंट है ही नहीं तो क्या करें, रहने दो, अगर होता तो रख देते। क्लियर? सो बन गया the wall is being painted, done. So इस तरीके से आपका जो क्वासी पैसिव है उसके यही रूल्स हैं। ये एक तरीके के सेंटेंस और ये दूसरा तरीके का सेंटेंस, इसको नहीं मिटाएंगे, क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, ठीक है। ऑलराइट, चलो आपको क्या क्वेश्चन दिया था? दिस ड्रेस फील्स रफ। अभी इधर पर है क्या टू बी फैमिली का मेंबर? नहीं, यानी इनमें से रूल्स अप्लाई करने हैं। ऑप्शन में क्या दिया है? व्हेन दिया है, यानी पहला रूल अप्लाई करना है, ठीक है। Subject this dress, to be भैया दिस ड्रेस फील्स है, एस है, सिंपल प्रेजेंट है, इस रखेंगे। So this dress is complement rough, this dress is rough when it is singular है, प्रेजेंट टेंस है। वी थ्री क्या होगा भैया? फील का felt. So this dress is rough when it is felt. देख लो, this dress is rough when it is felt, option A में दिया हुआ है। बाकी ऑप्शन देखो कितने गलत है। When they are felt, when they are felt, rough दिया है, ठीक है भैया, सेम ही है क्या? दिस ड्रेस इज रफ और यहाँ रफ दिया है बिना टू बी के। This dress are rough, are तो होगा नहीं, सो आंसर हो गया option number A. Easy, all right. चलो अब आते हैं ट्वेंटी फोर्थ पे। जैस्मीन स्मेल्स स्वीट, जैस्मीन क्या है? फ्लावर है, ठीक है। अभी इधर क्या दिया है? स्मेल्स, टू बी वर्ब नहीं दिया है, अगेन इनमें से कुछ फॉलो करना है। क्या दिया हुआ है? अच्छा व्हेन दिया है क्या? एक में दिया है, बाकी में नहीं दिया है, तो चलो हम सेकंड रूल फॉलो करते हैं। Subject जैस्मिन, टू बी तो भैया इज आएगा क्योंकि smells S simple present, so jasmine is, V three smelt, jasmine is smelt, complement sweet, jasmine is smelt sweet, कहीं दिया है क्या? यस, ऑप्शन नंबर सी आ गया आपका आंसर। इजी, ऑल राइट। पहले तो रूल्स हो गए आपके revise. Third, the office is building, अभी इज दिया है, टू बी मेंबर दिया है, तो ये रूल अप्लाई करेंगे। Subject द ऑफिस, इज को as it is, so the office is being, V three हो गया built, the office is being built, complement नहीं दिया है, सो देख लो the office is being built कहाँ दिया हुआ है? ऑप्शन नंबर ए में ही दिया है, सो आंसर हो गया। बी में देखो वॉज दिया है, सी में हैड दिया है, डी में व्हेन लगा दिया, जो हमको करना ही नहीं है यूज। डन, ऑल राइट। चलो ट्वेंटी सिक्स पे आते हैं। द न्यूज़पेपर्स आर प्रिंटिंग, भैया आर दिया है, टू बी मेंबर दिया हुआ है, तो यही रूल फॉलो होगा। लिखो the newspapers are being printed, देखो the newspapers are being printed, option number C मिल गया आपको आपका आंसर। तो ये रूल आपने अप्लाई किया, the newspapers are being printed, easy. Okay चलो ट्वेंटी सेवेंथ पे आते हैं।
The cloud looks white, भैया बादल जो है वो सफेद दिख रहा है। सो द क्लाउड लुक्स है तो ये वाला नहीं आएगा, इनमें से कुछ आएगा। व्हेन दिया हुआ है तो पहला वाला आपको रूल लगाना है। तो क्या करोगे, द क्लाउड टू भी क्या होगा भैया, लुक्स है तो इज सिंगुलर है, the cloud is complement white, so the cloud is white when it is look का looked, the cloud is white when it is looked, कहाँ दिया है भाई, when it is looked, option number B. Option C में इट्स दिया है, ठीक है, सो गलत है वो। सो आंसर क्या हो जाता है, the cloud is white when it is looked. Done, all right, चलो ट्वेंटी एट्थ पे आते हैं। द सूप टेस्ट स्वीट ही, सूप और स्वीट, तो क्या दे रहे हैं, सूप का टेस्ट कैसा है, मीठा है, स्वीट है। अगेन टेस्ट दिया हुआ है, टू बी वर्ब नहीं है तो इसमें से रूल फॉलो करना है, और व्हेन दिया हुआ है तो पहला रूल, और वैसे भी व्हेन का ही मिलता है आपको ज्यादातर, ठीक है। सो द सूप, फिर टू बी फैमिली का मेंबर क्या रखोगे, टेस्ट में एस रखा है तो simple present is, the soup is, complement क्या है भैया, sweet, so the soup is sweet when it is tested, देख लो कहाँ दिया है, the soup is sweet when it is tested, option number D. Easy, okay चलो ट्वेंटी नाइन्थ पे आते हैं। वीट सेल्स चीप, भैया गेहूं क्या है, आ, सस्ता है, ऐसा कुछ नहीं है, झूठ है ये। चलो ठीक है, इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर टू बी फैमिली का मेंबर नहीं दिया हुआ है, राइट, यानी आपको फर्स्ट और second rule, again first rule maximum यही मिलने वाला है, तो यही प्रैक्टिस करेंगे। सो वीट सेल्स चीप क्या हो जाएगा, वीट सिंगुलर है तो इज, कॉम्प्लीमेंट है cheap, when it is sell का V three sold, so wheat is cheap when it is sold, option number A में ही दिया हुआ है, सो वही आपका आंसर है। डन। आ जाते हैं लास्ट और फाइनल क्वेश्चन पे। The carpet looks clean, again when, अब तो रट ही गया होगा, ठीक है, तो फटाफट से कर लो। द कार्पेट टू भी हो जाएगा is, so the carpet is, ठीक है, कॉम्प्लीमेंट हो गया clean, the carpet is clean, looks का हो जाएगा when it is looked, so the carpet is clean when it is looked is the correct option. कहाँ दिया हुआ भैया, the carpet is clean when it is looked, option number B में मिल गया आंसर। सो इस तरीके से आपके ये तीन रूल्स हैं, आई होप अच्छे से आपने नोट डाउन कर लिया है और इन्हीं तीन रूल्स को फॉलो करते हुए आपको इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। Clear, done. So thirty questions done. But एक और चीज थी जो मुझे आपको बतानी है, वो क्या है कि भैया वेबसाइट पे कैसे विजिट करना है कोर्सेज को। सो फटाफट से देख लेते हैं वेबसाइट के बारे में and then we'll end this video. Clear, all right. So let's just discuss about the website. देखिए, अगर आप बहुत इजीली कोर्सेज को एक्सेस करना चाहते हो देन आप प्लीज़ magnet brains डॉट कॉम पे विजिट जरूर कीजिए। तो गूगल पे जाइए, लिखिए magnet brains dot com, website open हो जाएगी और आपके सामने ये सारे कोर्सेज जो हैं वो डिस्प्ले होंगे। अब उस कोर्स पे क्लिक कर दो जिसका भी वीडियो देखना चाहते हो। सपोज आपको देखना है सीबीएसई इंग्लिश मीडियम, क्लिक कर दो, आपके पास जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, कोर्सेज हैं, सब आ जाएंगे। सीबीएसई हिंदी मीडियम क्लिक करोगे, हिंदी मीडियम के सिलेबस के जो भी आपके सब्जेक्ट्स हैं वो आ जाएंगे। देन स्पोकन इंग्लिश पे क्लिक करोगे तो आप अपने इंग्लिश का जो भी कोर्स होता है ना, जिससे आप अपनी इंग्लिश बेहतर कर सकते हैं, जो फ्लुएंट कोर्सेज होते हैं, जो इंग्लिश सीखने के लिए जाते हैं लोग, वो आप यहीं पे प्रैक्टिस कर सकते हो। साथ ही साथ एनटीएससी ओलंपियाड जैसे एग्जाम्स की प्रिपरेशन करना चाहते हो, क्लिक करो, आपको मिल जाएंगे सारे टॉपिक्स। ऑल्सो यूपी बोर्ड का कुछ पढ़ना चाहते हो तो you can click on that also. Suppose for an example you decided आज ओलंपियाड पढ़ेंगे, क्लिक करो, सारे सब्जेक्ट्स आ जाएंगे। And you want to study 10th का IEO, क्लिक कर दो, आपके सामने सारे लिस्ट ऑफ टॉपिक्स आएंगे। उस टॉपिक पे क्लिक करो जिसका वीडियो देखना है। सपोज आपने क्लिक किया सिलेबस ओवरव्यू पे, देखिए वीडियो प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। सो, इतना आसान होता है वीडियोस तक पहुंचना जस्ट कुछ क्लिक्स के द्वारा। And that's why we always recommend you that you should visit the website at least once and explore all the courses. Done, alright. चलिए फटाफट से टाइम टेबल भी देख लो भाई, जो बच्चे नए हैं जिन्हें नहीं पता कि ओलंपियाड के वीडियोस कब कब कितने बजे आते हैं। सो देखिए एवरी मंडे ट्यूसडे वेंसडे ठीक सुबह दस बजे से लेकर शाम के सात बजे तक आपके ओलंपियाड के वीडियोस आते रहते हैं। First you get English Olympiad, then एक बजे मैथमेटिक्स, चार बजे नेशनल साइंस और सात बजे जी के ओलंपियाड के videos. So yeah very easily you can study your Olympiad के topics and yeah kill it in your exam. Clear? All right. So with this we are done with the discussion of today's topic, which was active passive voice के achievers section के questions. I hope active passive voice बहुत अच्छे से clear हो गया है और इसी के साथ आज हम इस topic को भी end कर रहे हैं and we are very very soon going to meet in the next video with the new next topic. Till then, take care of yourself. Thank you so much for watching. Bye.